मौसम की मार कहें या सरकारी नीतियों की बदनसीबी, सेब उगाने वाले किसान कंगाल हो रहे हैं और सेब की खेती छोड़कर कोई और विकल्प तलाश कर रहे हैं। एप्पल स्टेट के नाम से प्रसिद्ध हिमाचल प्रदेश में पिछले कुछ सालों में बहुत कम सेब का उत्पादन हुआ है। हिमाचल प्रदेश में करीब चार लाख बागवान परिवार हैं। यहाँ सेब का सालाना कारोबार पाँच हजार करोड़ रुपए का होता है। कुछ सालों से लगातार मौसम अनुकूल न रहने, असमय बारिश और ओलावृष्टि से सेब उत्पादक पर असर पड़ा है। हिमाचल के सेब बागानों पर जलवायु परिवर्तन का भी खतरा मंडरा रहा है। तापमान बढ़ने के कारण जहां सेब के बागान सूख रहे हैं, वहीं सेब का स्वाद मीठे से खट्टा हो रहा है। The energy and resource institute और ग्लोबल ग्रीन ग्रोथ इंस्टीट्यूट के अध्ययन रिपोर्ट केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय को सौंपी गई है। इसमें बताया गया है कि आने वाले समय में तापमान में शून्य से आठ डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी होने से वर्ष 2030 तक हिमाचल के सेब बागानों में 10 फीसदी की कमी आ सकती है। हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला स्थित डॉक्टर वाई एस परमार बागवानी एवं वानिकी विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों के अनुसार समुद्र तल से 1500 से लेकर 2500 मीटर की ऊंचाई पर स्थित हिमाचल के सेब उत्पाद क्षेत्रों में 1000 से 1600 घंटे की ठंडक होनी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हो पा रहा है। बढ़ते तापमान और जल्दी बर्फ पिघलने के कारण सेब का उत्पादन प्रभावित हो रहा है। हिमाचल प्रदेश में 6 नवंबर 1916 में सेब का पहला बगीचा लगाया गया था। अमेरिका से सेब का पौधा लाकर सत्यानंद स्टोक्स ने वैज्ञानिक तरीके से इसकी शुरुआत की थी। इस बार की अगर बात की जाए तो मार्च अप्रैल में अप्रत्याशित रूप से तापमान में बढ़ोतरी से हिमाचल प्रदेश में सेब की फसल को भारी नुकसान हुआ है। विशेषकर निचले ऊंचाई वाले क्षेत्रों में फ्लावरिंग और सेटिंग प्रभावित हुई है। शिमला जिले के अलावा कुल्लू के आनी और दलाश मंडी के करसोग सहित अन्य क्षेत्रों में 6000 फीट से कम ऊंचाई वाले बगीचों में नुकसान हुआ है। बागवानी विभाग ने जिला उपनिदेशकों से नुकसान की रिपोर्ट मांगी है। सर्दियों में अच्छी बर्फबारी से चिलिंग आवर्स पूरे होने के बाद इस बार अच्छी फसल की उम्मीद थी, लेकिन समय से पहले तापमान बढ़ने से फ्लावरिंग और फ्रूट सेटिंग प्रभावित हुई है। बढ़िया फ्लावरिंग के लिए मार्च में 26 डिग्री तक तापमान की आवश्यकता थी, मगर तापमान बढ़कर 28 से 30 डिग्री तक पहुंच गया है। फ्लावरिंग की प्रक्रिया जो करीब 15 दिन तक चलनी चाहिए, 5 दिन में ही सिमट गई। इस बार प्रदेश में 50 फीसदी तक सेब उत्पादन घटने का अनुमान है। वहीं फ्रूट ग्रोथ के लिए जमीन में नमी होना भी आवश्यक है। आपको बता दें कि प्रदेश में सालाना करीब 5000 करोड़ का सेब कारोबार होता है, जो लगातार कम होता जा रहा है।
मौसम की बेरुखी ने हिमाचल के सेब बागवानों को चिंता में डाल दिया है। हिमाचल प्रदेश की आर्थिक व्यवस्था में सेब का सबसे महत्वपूर्ण योगदान रहता है। अकेले सेब पर लाखों परिवारों की रोजी रोटी निर्भर रहती है। प्रदेश की समृद्धि के पीछे भी सेब को महत्वपूर्ण कारण माना जाता है, लेकिन इस बार अच्छी फ्लावरिंग के बावजूद असामान्य तापमान ने बागवानों को चिंता में डाल दिया है। असामान्य गर्मी के कारण खासकर कम ऊंचाई वाले क्षेत्रों में सेब की फसल पर संकट नजर आ रहा है। बगीचों में नमी सूखती जा रही है। दूसरी ओर सभी फूल सेब के दानों में तब्दील हो गए हैं। ऐसे में नमी बरकरार रखने के लिए बारिश की सख्त आवश्यकता है। यदि ऐसा ही रहा तो जो ड्रॉपिंग जून महीने में होती थी वो अप्रैल मई में ही देखने को मिल सकती है। हिमाचल में सिंचाई योजनाओं के नाम पर करोड़ों रुपए खर्च करने के बावजूद 80 फीसदी जमीन पर आज भी किसान आसमान की ओर देखकर खेती करता है। यानी बारिश होगी तो किसान की अच्छी फसल होगी, बारिश ना होने पर सूखा फसल को तबाह कर जाता है। प्रदेश के 7500 फीट से अधिक ऊंचाई वाले क्षेत्रों में इन दिनों फ्लावरिंग हुई है। ऐसे क्षेत्रों के लिए मौसम अभी उपयुक्त माना जा रहा है, क्योंकि फ्लावरिंग के दौरान अच्छी फसल के लिए मौसम का साफ रहना जरूरी होता है। बागवानी विशेषज्ञों की माने तो 10 से 12 दिन बाद ऊंचे क्षेत्रों में भी बारिश ना होने पर नुकसान हो सकता है। शिमला, चंबा, कुल्लू, मंडी, सोलन के कम ऊंचे क्षेत्रों के सेब बगीचों पर ज्यादा असर हो सकता है। हिमाचल प्रदेश में इस बार गर्मी सभी रिकॉर्ड तोड़ रही है। मार्च महीने में बीते 60 से 70 सालों के सभी रिकॉर्ड टूट चुके हैं। यही वजह है कि सेब की फ्लावरिंग इस बार 10 से 15 दिन पहले हुई है। अब तक का मौसम सेब के लिए उपयुक्त माना जा रहा है, लेकिन अब बागवान बारिश के इंतजार में टकटकी लगाए बैठे हैं।